दोस्तों, मेरी इस वीडियो में बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में आकर ये बात बोल सकते हैं कि इस वीडियो में तुम हिंदू मुस्लिम की बातें क्यों कर रहे हो। देखिए, मैं इस वीडियो में हिंदू मुस्लिम की बातें नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर कोई बहुत बड़ा इंसान, बहुत बड़ा एक्टर और अपने आप को मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहने वाला इंसान अगर आपके धर्म के ऊपर सवाल उठाए, अंधविश्वास फैलाने का आरोप लगाए, तो इस तरह के इंसान को बॉयकॉट करना हर तरह से बेहद जरूरी हो जाता है। ये वही आमिर खान है जिसने पीके में ये कहा था कि पीके के बाद भी कहा था कि भाई शिवलिंग के ऊपर दूध चढ़ाना व्यर्थ है, टाइम वेस्ट करना है, पैसे वेस्ट करना है। इस तरह के अंधविश्वास पर विश्वास नहीं करना चाहिए। ये इंसानों में जागरूकता फैलाने का काम नहीं करता है। बेहतर है कि Shivling Par Doodh चढ़ाने से अच्छा है कि आप किसी गरीब को दूध पिला दो। और दूसरी वजह जो इस फिल्म को बॉयकॉट करने की है वो है करीना कपूर खान। करीना कपूर खान ने ये कहा था सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद कि कोई ज़रूरत नहीं है कि मेरी फिल्म देखने के लिए आओ, हम अपनी फिल्म चला लेंगे, हमारी फिल्म फ्लॉप होती है तो हो जाए, लेकिन जो लोग हमारा बॉयकॉट कर रहे हैं वो करते रहें, हमारी फिल्म देखने के लिए आने की उन्हें सिनेमाघरों में कोई भी ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद भी सिर्फ ये दो दो डायलॉग को ले लो, एक करीना कपूर खान का और एक आमिर खान का, सिर्फ इन्हीं दो बातों को ले लो। और इसके बाद भी अगर कोई आमिर खान जैसे घटिया एक्टर की मूवी देखने जाता है तो उससे बड़ा कोई नहीं होगा, है ना, समझ गए। तो ऐसे लोगों की मूवी देखना अपने आप में बहुत बड़ी गिरी हुई बात है। और पहली बात, ये फॉरेस्ट गंप की रीमेक बनाई गई है, फॉरेस्ट गंप नहीं है ये, ये फॉरेस्ट डंप है। इतनी वाहियात फिल्म कभी नहीं बनेगी। इतना वाहियात ट्रेलर अगर देखने के बाद भी लोग इस फिल्म को देखने के लिए जा रहे हैं तो इनसे बड़ा कोई नहीं है। सबसे बड़ी बात कि आमिर खान इस फिल्म में किसी भी तरह से सूटेबल बैठते ही नहीं है। एक ही तरह का एक्सप्रेशन इनकी पिछली चार फिल्मों से है, चाहे थ्री इडियट की बात कर लो, धूम की बात कर लो, या फिर पीके की बात कर लो और laal singh chaddha, इन चारों ही फिल्मों में आमिर खान का आंखों का जो एक्सप्रेशन है वो बिल्कुल मेंढक की आंख जैसा ही है। जैसे मेंढक कोई शिकार देख लेता है तो उसकी आंखें यूं गोली गोली हो जाती है, ठीक उसी तरह का एक्सप्रेशन आमिर खान की आंखों में दिखाई पड़ रहा है। और हम्म आइला उत्तरी, यही डायलॉग जब बोलना है हर फिल्म में तो भाई तुम्हारे हम्म हम्म हाँ तेरी तेरी देखने के लिए कौन जाएगा यार। साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये फिल्म के टिकट के होंगे, फिर उसके बाद अपना अपना ट्रेवल चार्ज लगा के जाओगे, अपना टाइम वेस्ट करोगे, पॉपकॉर्न खाओगे, कोल्ड ड्रिंक पियोगे, तो ले देकर दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये आप खर्च करोगे। उससे बेहतर है कि आप किसी गरीब को खाना खिला देना, जब आमिर खान यही कह रहा है कि भाई शिवलिंग के ऊपर दूध चढ़ाना व्यर्थ है, पैसे वेस्ट करना है, किसी गरीब को दूध पिला दो, तो भाई इन पैसों से आप जाकर गरीब को दूध ही पिला दो। और पहली बात, दो ढाई हजार रुपये बहुत होते हैं, इससे आप अपने घर में बच्चे की फीस तक भर सकते हो महीने की। बहुत सारे स्कूलों में दो हजार ढाई हजार रुपये महीने की फीस होती है, पंद्रह सौ से दो हजार रुपये बस के चार्जेस होते हैं। तो आप आमिर खान की घटिया फिल्म देखने के लिए जाओ, उससे बेहतर अपने बच्चों की फीस पूरी कर लो। वैसे भी कोरोना के बाद बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हुई है, महंगाई महंगाई की लोग बातें करते रहते हैं, और उसके बाद भी अगर इस तरह की घटिया फिल्म देखने के लिए जाओगे तो महंगाई पर रोने वालों के लिए तो मुंह पर तमाचा जड़ देना चाहिए कि एक तो महंगाई पर रोना रोते हो और ऊपर से इस तरह की घटिया फिल्म देखने जाते हो। ऐसे लोगों को बॉयकॉट किया जाना चाहिए, ऐसे लोग किसी के नहीं होते हैं। तो इस फिल्म का तो बॉयकॉट किया जाना चाहिए और फिल्म किसी भी तरह से नहीं देखी जानी चाहिए। उसके बाद भी कोई जाता है तो उससे बड़ा कोई नहीं है।